दुनिया में ऐसी कई लव स्टोरी हैं जिनके चर्चे सदियों तक गूंजते रहे हैं और जिन्हें प्रेमी और प्रेमिका अपना आदर्श बना लेते हैं। इन दिनों ऐसी ही एक लव स्टोरी चर्चा का विषय बनी हुई है। ये कहानी है अमेरिका की 10 साल की एमा एडवर्ड्स नाम की एक बच्ची की, जिसने इस दुनिया को अलविदा कह दिया है। दरअसल वो बच्ची कैंसर से पीड़ित थी। अब एमा की लव स्टोरी को जानकर सोशल मीडिया पर लोग काफ़ी भावुक हो रहे हैं। दरअसल दस साल की एमा को अपने बेस्ट फ्रेंड से प्यार था और उसने मरने से पहले अपने बेस्ट फ्रेंड से शादी करने की इच्छा ज़ाहिर की, जिसके बाद एमा के माँ बाप ने उसकी शादी बेस्ट फ्रेंड से करा दी और शादी के महज 12 दिन बाद ही एमा की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि एमा हमेशा से दुल्हन बनना चाहती थी। जब डॉक्टर्स ने कहा कि एमा कुछ दिन ही बच पाएगी तो उसके पिता ने उसकी दुल्हन बनने की इच्छा को पूरा कर दिया। एमा के बेस्ट फ्रेंड का नाम डैनियल मार्शन विस्टोफर विलियम्स है, जिसे वो प्यार से डीजे बुलाती थी। दोनों एक दूसरे को बेहद प्यार करते थे। एमा के परिवार ने बेटी की इच्छा को पूरा करने के लिए उसके बेस्ट फ्रेंड डीजे से उसकी शादी कराई। दोनों के परिवारों की तरफ़ से एक छोटे से कार्यक्रम का आयोजन करके दोनों की शादी को कराया गया। दोनों की शादी के ऐसे ऐसे अब फ़ोटो सामने आए हैं जिसे देखकर हर कोई भावुक हो रहा है। इन फ़ोटो में वह एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए हैं। एमा एडवर्ड्स को पिछले साल अप्रैल में गंभीर बीमारी लिम्फोब्लास्टिक ल्यूकेमिया का पता चला, जिससे उसका ब्लड और बोन मेरो खराब हो गया था। उस छोटी सी बच्ची के माता पिता को यह उम्मीद थी कि उनकी बेटी जल्द ठीक हो सकती है, लेकिन उस बच्ची की बीमारी ठीक ना हो सकी। एमा की माँ का नाम एलिना एडवर्ड्स और पिता का नाम एरोन एडवर्ड्स है। एमा की माँ एलिना एडवर्ड्स बताती हैं कि डीजे एमा से सच्चा प्यार करता है और उसका परिवार भी बच्ची एमा के लिए कुछ भी करने को हमेशा आगे रहता था। एमा और डीजे दोनों पड़ोसी हैं। एलिना एडवर्ड्स बताती हैं कि अमूमन ज़्यादातर बच्चे डिज्नीलैंड जाना चाहते हैं, घूमना फिरना चाहते हैं, लेकिन मेरी बच्ची एमा पत्नी बनना चाहती थी और एक खूबसूरत दुल्हन बनना चाहती थी। एमा की शादी में डॉक्टर, दोस्त, परिवार, नर्स हर कोई मौजूद था। शादी के सिर्फ़ दो हफ्तों के अंदर ही एमा की 11 जुलाई को मौत हो गई। उसकी माँ एलिना दुखी है, पर उन्हें इस बात की तसल्ली है कि उन्होंने बेटी के सपने को पूरा करने में उसकी मदद की। वहीं अब एमा की शादी से जुड़े उसके फ़ोटो और वीडियो भी वायरल हो रहे हैं, जिसे देखकर लोग काफ़ी दुखी हो रहे हैं। मातृछाया हॉस्पिटल, दिल्ली जैसी सुविधा अब बुलंदशहर में पहली बार। गुर्दे की पथरी, दूरबीन द्वारा किडनी स्टोन एवं प्रोस्टेट का ऑपरेशन, किडनी का कैंसर दूरबीन द्वारा सभी प्रकार की ऑपरेशन की सुविधा। पता है आरटी ऑफ़िस के सामने दिल्ली रोड, भूड़, बुलंदशहर।